हेलो मिस्टिरियस बुक मेंबर मैं हूँ आपका दोस्तों मोनू एंड वेलकम इन मिस्टिरियस बुक चैनल सूपर सोर डाउन 2020 का आयोजन होने में आप कुछी समय रह गया है इस बार कमपनी वालों की तरफ से काफी बढ़िया मैच कार्ड भी जोडा गया है सबसे पहले आपको बताते हैं कब होने वाला है सूपर सोर डाउन दरसल इस बार सूपर सोर डाउन का आयोजन 27 फरवरी को साओधी अरब में होने वाला है चलिए खोलते हैं मिस्टीरियाज बुक का बेहधी खासंक और जानते हैं सभी मैच कार्ड और उनके प्रड़क्शन के बारे में इस बार सूपर सोर डाउन में सेथ रॉलिंस और बड़ी मर्फी की टीम बनाम दा स्ट्रीट प्रॉफिट की टीम के बीच रॉट टेग टीम चैंपियंशिप का खास मैच रखा गया है सेथ रॉलिंस और बड़ी मर्फी ने 20 जनवरी को हुए रॉके खास एपिसोड में दव वाइकिंग रिडर्स को हराया था और रॉट टेग टीम चैंपियनसिप को जीता था बात करें इस मैच के विनर की तो इस बार स्ट्रीट प्रॉफिट के जीतने की कोई भी संभावना नज़र नहीं आ रही है हमारे ख्याल से सेथ रॉलिंस और बड़ी मर्फी टाइटल का बचाओ कर डालींगे अगले मैच कार्ट की बात करें तो इस बार निव डे की टीम बनाम जॉन मॉरिसन और दव मिज की टीम के बीच स्मेग डाउन टेग टीम चैंपियनसिप बेल्ट के लिए मुकाबला होने वाला है बात करें न्यू डेर टीम की तो न्यू डेर टीम में बिगी और कोफी किंश्टन के पास वर्तमान में स्मेकडाउन टेग टीम चैंपियंसिफ बेल्ट है इस बार सूपर सोर डाउन में यह मुकाबला काफी जवर्दस्थ होगा इसके बहुत ज़्यादा चांस हैं बात करें इस मैच के विनर की तो इस बार मिज और जॉन मौरिसन के जीत की बहुत ज़्यादा संभावना है इसलिए हम प्रड़क करेंगे जॉन मौरिसन और दब मिज को इस मैच के लिए अगले मैच कार्ट की बात करें तो इस बार साउधी अरब में एक खास मैच होने वाला है यह मैच होगा तुएक ट्रोफी गॉंटलेट मैच इस मैच मैं AJ स्टैल बनाम R-Truth, बनाम Eric Rowan, बनाम Rusev, बनाम Bobby Leslie, बनाम Andrade को रखा है बात करें इस मैच के विनर की तो इस मैच में Rusev के जीतने के बहुत ज़्यादा चांस बन रहे हैं इसलिए हम प्रिडक्ट करेंगे Rusev को इस खास मैच के लिए अगले मैच कार्ट की बात करें तो इस बार Roman Reigns बनाम King Corbin के बीच एक Steel Cage मैच रखा गया है Roman Reigns और King Corbin की दुसमनी पिछले काफी समय से काफी खतरनाक रूप से चल लई है इस बार यह मैच भी काफी highly predictable मैच है हो सकता है कि King Corbin कुछ खास चाल चल दें बात करें इस मैच के विनर की तो इमानदारी से कहें तो King Corbin के मैच जीतने के बहुत कम चांस है इसलिए हम प्रड़क करेंगे Roman Reigns को इस Steel Cage मैच के लिए बात करें अगले मैच कार्ट की तो इस बार Brock Lesnar बनाम रिकॉसे के बीच WWE Champions of Belt के लिए मैच रखा गया है सूपर सोडाउन में हो रहे इस मैच से बहुत जादा फैंस निरास है क्योंकि फैंस का मानना है कि रिकॉसे के जीतने की कोई भी संभावना नहीं है पर आखरी समय में कमपनी वाले बहुत खतरनाक चाल चल सकते हैं बात करें इस मैच के विनर की तो Brock Lesnar के जीतने के बहुत जादा चांस बन रहे है हमारे इसाब से Brock Lesnar अपना title रिटेन कर लिंगे अगले मैच कार्ट की बात करें तो यह मैच होगा The Find Bray Wyatt बनाम Goldberg के बीच यह मैच highly predictable मैच है क्योंकि यहाँ पर The Find Bray Wyatt और Goldberg दोनों के ही जीतने के बहुत जादा चांस है इस वज़े से fans के साथ हमें भी बहुत जादा उम्मीद है कि यह मैच बेदी सांदार होने वाला है इस मैच मैच मैं Goldberg को जितवाने में company का कोई खासा फायदा नजर नहीं आता है पर Find Bray Wyatt को अगर जितवाया जाता है तो company को खूब फायदा होगा ऐसे मैं Find Bray Wyatt के जीतने के बहुत जादा चांस बन रहे हैं पर इस मैच में हम प्रिड़क करेंगे Bill Goldberg को तो ये थे दोस्तों अभी तक के Super Soul Down के सभी मैच कार्ट्स और प्रिड़क्संस अनुमान लगाया जा रहा है कि कुछ नए मैच कार्ट्स जल्द ही जोड़े जा सकते हैं उमीद है आपको वीडियो पसंद आएगा अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक सेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा हमाई साथ जुनना चाते हैं तो आप हमें इस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं जल्द मिलते हैं मिस्टीरियस बुक के एक नए रोचक और वेरी खास एपिसोड मैं इसी मिस्टीरियस बुक के चैनल पे तब तक रखी अपना ख्याल मैं मोनू लेता हूँ आप सभी से विदा नमस्कार